नमस्कार साथियों, आप सभी का इस क्लास में स्वागत है। आज हम समाजशास्त्रीय सिद्धांतों के अंतर्गत जो प्रतीकात्मक अंत्यक्रियावाद पढ़ रहे हैं, उसमें हम प्रतीकात्मक अंत्यक्रियावाद के जनक जॉर्ज herbert blumar के बारे में चर्चा करेंगे। तो समाजशास्त्रीय सिद्धांतों के बारे में ये अपनी नौवीं क्लास है और प्रतीकात्मक अंत्यक्रियावाद के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। कल हमने मीड के बारे में चर्चा की थी, लेकिन जो प्रतीकात्मक अंत्यक्रियावाद है उसके जनक कौन है, उसके प्रतिपादक कौन है? मीड ने पृष्ठभूमि तैयार की, लेकिन इसको प्रतिपादित करने का श्रेय है, इसको साकार रूप देने का श्रेय है वो ब्लूमर को जाता है। किसको जाता है? ब्लूमर को जाता है। <clears throat> इससे पहले मीड ने शुरुआत की, मीड के बाद में मीड के शिष्य थे ब्लूमर, इसके बाद में गोफमैन, सी एच कुल्ले, थॉमस, ये सब क्या है, कई बार पूछ लिया जाता है, कई बार पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रतीकात्मक अंत्यक्रियावाद की चर्चा नहीं करता है। यानी अंत्यक्रिया करते हैं किसके माध्यम से? प्रतीकों के माध्यम से करते हैं, तो इससे कौन संबंधित नहीं है। <clears throat> तो इनसे जो सूक्ष्म स्तरीय सिद्धांत वेत्ता है वो कहीं ना कहीं है, लेकिन मुख्य रूप से मीड, मीड के बाद में ब्लूमर, इनका सही क्रम है ये। मीड के शिष्य थे ब्लूमर और ब्लूमर के शिष्य थे गोफमैन। <coughs> सी एच कुल्ले थे जो कि मीड के ही समकालीन थे, थॉमस है और <coughs> ये प्रमुख प्रतीकात्मक अंत्यक्रियावादी है। तो आज हम ब्लूमर के बारे में इन्होंने चार अवधारणाएं दी है, इन चार अवधारणाओं पे ही इनका पूरा का पूरा सिद्धांत है। इन चार अवधारणाओं पे इनका पूरा का पूरा सिद्धांत है। निर्वचन या समझ या बोध, सर्वप्रथम बोध की अवधारणा किसने दी थी? समझ या निर्वचन की अवधारणा किसने दी थी? समाजशास्त्र के अंदर किसने कहा था कि समाजशास्त्र निर्वाचनात्मक क्रियाओं का अध्ययन है? तो ये सबसे पहले किसने कहा था? मैक्स वेबर ने कहा था। वेबर ने निर्वचन या समझ या बोध की बात है वो की थी। जर्मन भाषा का शब्द है वर्स्टेहन, जिसका समझ होता अर्थ होता है कि समझना, निर्वचन करना, किसी चीज को हम क्या अर्थ देते हैं वो अर्थ महत्वपूर्ण है। तो मैक्स वेबर <coughs> ने इसकी शुरुआत की थी और जो अंत्यक्रियावादी थे उन्होंने इसको पूरा अच्छे तरीके से उपयोग में लिया है। मैक्स वेबर भी वैसे सामाजिक क्रियाओं को ही समाजशास्त्र मानते हैं। समाजशास्त्र की जब हम परिभाषा पढ़ते थे तो हमें पता है कि चार प्रकार की परिभाषाएं हैं। कोई कहता है कि समाजशास्त्र सामाजिक समूहों का अध्ययन है, कोई कहता है समाज का अध्ययन है, कोई कहता है सामाजिक क्रियाओं का अध्ययन है और कोई कहता है सामाजिक संबंधों का अध्ययन है। तो मैकाइवर ने संबंधों की बात की थी, मैक्स वेबर ने सामाजिक क्रियाओं की बात की थी। तो क्रियाएं है वो महत्वपूर्ण है और ये सारे के सारे क्या है, herbert blumar का है। तो ये कहीं ना कहीं मैक्स वेबर से प्रभावित है। और इसके बाद इनके जो सिद्धांत दिया है, इसके तीन आधार वाक्य, कितने? तीन आधार वाक्य हैं जिनका इनका ये प्रतीकात्मक सिद्धांत टिका हुआ है। तीन पिलर हैं, तीन क्या है, पिलर हैं जिन पे इनका सिद्धांत है वो टिका हुआ है। संरचना एवं प्रक्रिया का जो विरोधाभास है, संरचना यानी संपूर्ण, प्रक्रिया यानी व्यक्ति के साथ उस संपूर्ण की क्रिया किस प्रकार से होती है, और सबसे महत्वपूर्ण है कि विधि। इन्होंने तीन विधियां बताई है जिनसे कई बार परीक्षाओं में प्रश्न है वो पूछे गए हैं। तो मैं doctor Mainpal Saharan, assistant professor sociology, तो आज हम इन herbert blumar साहब के बारे में विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। इनका जन्म 7 मार्च 1900 को हुआ। कब हुआ? 7 मार्च 1900 को। देखो यहां शायद जो ये डेट है वो याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन ईयर याद रखने की जरूरत है। ईयर आपको याद रखना पड़ेगा। उन्नीस सौ सतासी के अंदर अमेरिका के अंदर ही मृत्यु हो गई थी। ये अमेरिकी समाजशास्त्री है। शिकागो विश्वविद्यालय से, शिकागो विश्वविद्यालय से संबंधित है। तो शिकागो जो अंत्यक्रियावादी जितने भी विचारक हैं वो सारे के सारे क्या है, शिकागो विश्वविद्यालय से संबंधित है। ये सूक्ष्म स्तरीय समाजशास्त्र की चर्चा है वो करते हैं। मीड से इन्होंने शिक्षा ग्रहण की, मीड के ये शिष्य रहे शिकागो विश्वविद्यालय में ही, और उनके सिद्धांतों को, जो मीड ने जो अंत्यक्रिया का सिद्धांत दिया था, उन सिद्धांतों को तार्किक रूप से, तार्किक रूप से आगे बढ़ाने का कार्य मीड ब्ल्यूमर ने किया। तो ये गुरु का होता है, गुरु का काम कौन करता है? शिष्य करता है। शिष्य के बाद में आगे उनके आगे शिष्य वो चलते रहते हैं। तो एक <clears throat> पर्सपेक्टिव तय हो जाता है। उनके जो दिमाग, जो अभिप्राय है, जो निर्वचन की बात कर रहे थे हम, वो अभिप्राय फिक्स हो जाता है। अब इनका अभिप्राय क्या हो गया, इनका निर्वचन क्या है, इनकी समझ क्या है, जो शिकागो संप्रदाय है उनके जितने भी समाजशास्त्री हैं उनका क्या है कि सामाजिक अंत्यक्रिया, सहभागी अवलोकन ही समाजशास्त्र है। वो बृहत स्तरीय सिद्धांतों की बात है वो बहुत कम करते हैं, बहुत कोई अपवाद स्वरूप ही मिलेंगे। तो इनकी रुचि है शिकागो संप्रदाय की वो अंत्यक्रियाओं में रही है, तो ब्लूमर की भी अंत्यक्रियाओं में ही रही है। और ये जो सामाजिक व्यवस्था में व्यक्ति और उसके समाज के बीच में, व्यक्ति और समाज के बीच में जो अंत्यक्रिया होती है उसको सबसे महत्वपूर्ण मानते हैं। यानी इनकी जो थीम है वो क्या है? अंत्यक्रिया है। व्यक्ति और समाज के बीच में अंत्यक्रिया होती है वो सबसे महत्वपूर्ण है। ये अमेरिकन समाजशास्त्रीय परिषद के अध्यक्ष भी रहे। इन्होंने जो अपना सिद्धांत प्रस्तुत किया उसमें उन्होंने शिशु के कर्मिक विकास कि एक नवजात शिशु किस प्रकार से प्रतीकों का प्रयोग करते करते हुए विकसित होता है, अपने आप का विकास करता है, उसका समाजीकरण होता है, इसके आधार पे उन्होंने अपना सिद्धांत है वो रखा है। यानी एक शिशु है वो समाज के प्रतीक है, उनका किस प्रकार से प्रयोग करता है, उन प्रतीकों के साथ किस प्रकार से अंत्यक्रिया करता है। तो ये यहां पर बड़ी विनम्रता के साथ कहते हैं कि हमें स्वीकार करना चाहिए कि प्रतीकात्मक बातचीत है, क्योंकि बातचीत में क्या होते हैं, प्रतीकों का ही प्रयोग करते हैं। तो ये बातचीत है हमें मानव व्यवहार, यानी ये बातचीत और मानव व्यवहार को भौतिक वास्तविकता के समान समझना चाहिए। किसके समान समझना चाहिए? भौतिक वास्तविकता के समान समझना चाहिए। जितनी भौतिक वास्तविकता, भौतिक चीजें वास्तविक है, उसी प्रकार से ये मानव व्यवहार भी वास्तविक है। जिस प्रकार से कौन चर्चा करते हैं, दुर्खिम कहते हैं कि सामाजिक तथ्य को वस्तुओं की भांति समझना चाहिए। इसी प्रकार से ब्लूमर कहते हैं कि मानव व्यवहार को भौतिक वास्तविकता के समान समझना चाहिए। ये जो अपना सिद्धांत है इन्होंने, ये पुस्तक का नाम भी इनका यही है, symbolic interactionism, प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद। बस अंग्रेजी अनुवाद ही है और कुछ नहीं है। आपके जो भी क्वेश्चन है वो आप चैट बॉक्स में लिख दीजिए, मैं वीडियो के अंत के अंदर उनको ले लूंगा। तो ये पुस्तक है symbolic interactionism पर्सपेक्टिव एवं मेथड। ये देखो, पर्सपेक्टिव एवं मेथड। अब ये जो किताबों के नाम होते हैं ना, ये कोई ऐसे ही नहीं होते हैं। आपको इन किताबों के नाम अच्छी तरीके से इनका मीनिंग पता होना चाहिए। यहां इन्होंने दो बात कही है, पर्सपेक्टिव और मेथड, परिप्रेक्ष्य और विधि। अगर विधि की बात आएगी तो इन्होंने अपनी पुस्तक में ही विधि की बात की है, तो इनका हिंदी अनुवाद आपको पता होना चाहिए। जितनी भी किताबें हैं उन सब का हिंदी अनुवाद पता होना चाहिए। इससे मान के चलिए कि 100 प्रश्न आते हैं तो 3-4 प्रश्न अच्छी तरीके से आपके सही होंगे। लेकिन हम क्या होता है कि इनके हिंदी अर्थ को ज़्यादा महत्व देते नहीं है। हम सोचते हैं इतना याद कर लेते हैं कि symbolic interactionism. तो आगे हम इसको नहीं पढ़ते कि पर्सपेक्टिव और मेथड से अपने को कोई लेना देना नहीं है, लेकिन अपने को लेना देना एक एक बात से है। और आजकल जो प्रश्न आते हैं ना वो एक एक बात से ही पूछे जाते हैं। अब है कि इनके योगदान को हम कैसे समझें, तो ये मैं पहले भी चर्चा कर चुका हूं कि इनके योगदान को हम चार आधार बिंदुओं से समझ सकते हैं। ये चार चीजें हैं जिनके पे पूरा का पूरा जो अध्ययन है वो टिका हुआ है इनका। निर्वचन, इंटरप्रेटेशन, दूसरों की क्रियाओं का अर्थ निकालना, दूसरों की क्रियाओं का अर्थ निकालना। तो यहां अर्थ है, निर्वचन कोई वैसे शब्द कुछ ज्यादा ही लगता है कि पता नहीं क्या है, तो इसका एक ही अर्थ है, निर्वचन का अर्थ ही अर्थ है, अर्थ है इसका भी समझना, किसी चीज को समझ, क्या कहेंगे इसको, समझ कहेंगे। तो निर्वचन शब्द देख के डरना नहीं है, ये सिर्फ अर्थ ही इसका अर्थ मीनिंग निकलता है, मीनिंग ही मीनिंग है इसका। प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद के तीन आधार वाक्य जिन पे हम चर्चा करेंगे, संरचना में प्रक्रिया और विधि, मेथड। ये चार चीजें हैं या चार ये अवधारणाएं हैं जिन पे पूरा का पूरा सिद्धांत है वो टिका हुआ है। तो पहले हम बात कर लेते हैं निर्वचन पे। तो निर्वचन यानी व्याख्या करना किसी चीज की, किसी चीज को समझना, वर्स्टेहन, जैसा कि मैक्स वेबर कहते हैं कि समाजशास्त्र सामाजिक क्रियाओं का अर्थपूर्ण बोध या समझ या व्याख्या या निर्वचन पे आधारित है। तो ये निर्वचन शब्द है वो मैक्स वेबर से ही चला है। तो किसी भी क्रिया या व्यवहार में, किसी भी क्रिया या व्यवहार में व्यक्ति का निर्वचन यानी कि समझ ही निर्धारक एवं शक्तिशाली कारक है। यानी किसी क्रिया को समझना है, किसी व्यवहार को सीखना है, समझना है, तो उनमें सबसे शक्तिशाली कारक कौन सा है? सबसे शक्तिशाली कारक है वो क्या है? निर्वचन। ऐसा किसने कहा? ऐसा ब्लूमर ने कहा। यह निर्धारित करता है, यानी ये निर्वचन या समझ ही निर्धारित करती है कि किस दशा में किस प्रकार का व्यवहार करना है। किस दशा में, यानी कोई सामाजिक परिस्थिति आपके सामने आती है तो उसमें किस प्रकार का व्यवहार करना है, ये किससे संबंधित है? ये निर्वचन पे डिपेंड करता है। और ये निर्वचन किससे आता है? अंतःक्रिया से आता है, और हम उसके जरिए ही व्यवहार करते हैं। जैसे कि अगर आपके सामने कोई आपके सामने कुछ ऐसा दुर्व्यवहार करने लगते तो आपको एक बार तो समझ में नहीं आता है, लेकिन तुरंत आप समझ आते हो कि इस दशा में मुझे शांत रहना है या उसको वापस दो चार बातें सुनानी है।
तो ये किस दशा में किस प्रकार का व्यवहार करना है। तो हम जैसे ही कोई बड़ा आता है हम उसके चरण स्पर्श कर लेते हैं, कोई छोटा आता है उसको समझा देते हैं, जिनसे अपना साथ झगड़ा रहता है उनको हम डांट देते हैं। तो ये सब क्रियाएं किससे होता है, ये सब व्यवहार किससे होता है, ये हमारी समझ पे डिपेंड करता है। इसलिए क्या होता है कि जिनके निर्वचन आपराधिक तत्व से प्रभावित होते हैं, उनकी समझ आपराधिक तत्वों से प्रभावित होती है, वो किसी के साथ अच्छा व्यवहार करते ही नहीं है, क्योंकि उनको वैसा सिखाया ही नहीं गया है। तो ये कहता है ब्लूमर कि किस दशा में किस प्रकार का व्यवहार करना है, ये व्यक्ति का निर्वचन, व्याख्या या उसकी समझ निर्धारित करती है, उस व्यवहारवादी मनोविज्ञान निर्धारित नहीं करता है। ये सबसे महत्वपूर्ण है व्यवहारवादी मनोविज्ञान। अब मनोविज्ञान क्या कहता है कि हम ये तय कर लेते हैं कि किस दशा में व्यक्ति किस प्रकार बिहेवियर करेगा। अब कहते हैं ना, जो उन्होंने कुत्तों पे प्रयोग किए थे कि जब उनको घंटी बजती है तो लार निकलने लगती है, तो वो क्या है, व्यवहारवादी मनोविज्ञान है। और वो मनोविज्ञान क्या कहता है कि घंटी बजाएंगे तो कुत्ते के मुंह से लार निकलेगी ही निकलेगी। लेकिन ब्लूमर कहते हैं कि कोई जरूरी नहीं है, प्रत्येक कुत्ते का अलग-अलग निर्वचन या अलग कुत्ते की अलग-अलग समझ हो सकती है। तो व्यक्ति के व्यवहार का निर्धारण उसकी समझ से होता है, व्यवहारवादी मनोविज्ञान से नहीं होता। यानी ब्लूमर ने मनोविज्ञान की, व्यवहारवादी मनोविज्ञान की आलोचना की है। यहाँ पे प्रश्न है, ये परीक्षा में पूछा जा सकता है। यानी हम इसको नहीं समझ सकते, मनोविज्ञान के जरिए नहीं समझ सकते, उसकी समझ के जरिए कर सकते हैं। प्रत्येक व्यक्ति की समझ है वो अलग-अलग होती है। तो समाज उत्तेजना भेजता है। उत्तेजना की चर्चा हम कल मीड में भी करता कि आपको जैसे ही आप रास्ते से जा रहे हो आपको कोई बुलाता है या आपको कोई कुछ बोलता है, आपको कोई प्रारंभ में जो बातचीत शुरू होती है, जो स्टार्टिंग जो पॉइंट होता है वो क्या होती है, वो उत्तेजना होता है। तो समाज आपके पास उत्तेजना भेजता है। जब बच्चे होते हैं तो बच्चे धीरे धीरे समाज है उसको उत्तेजना भेजता जाता है कि ऐसे करो, ऐसे करो, और उस उत्तेजना की व्यक्ति के स्व के साथ अंत्यक्रिया होती है। जैसे आपसे कोई कहता है कि हेलो मिस्टर, आपका नाम क्या है, हेलो मिस्टर आप ये क्या कर रहे हो, तो ये क्या हो गई, उत्तेजना हो गई। उस उत्तेजना की व्यक्ति के स्व के साथ, उसके सेल्फ के साथ, जो कि क्या होता है, स्व का मतलब व्यक्ति का स्वयं की आत्मा है, सब स्वयं की समझ है, तो उसके साथ अंत्यक्रिया होती है। क्या होती है उसके साथ? अंत्यक्रिया होती है। तो उत्तेजना के प्रत्युत्तर में अब ये उत्तेजना है, किसी ने आपको कुछ कहा, प्रेम से पुकारा, किसी ने आपको गुस्से से पुकारा, किसी ने आपको गाली दी, तो आप, हम क्या करते हैं, ये उत्तेजना होगी, उसका कोई ना कोई उत्तर देते हैं। क्या करते हैं? कोई ना कोई उत्तर देते हैं। तो हम देखते हैं ना, किसी को हम थोड़ा सा भी कुछ बोल देते हैं तो कोई तो तुरंत आग बबूला हो जाता है कि तेरे को ये दिखाई नहीं देता क्या, ये तूने मेरे मोटरसाइकिल में ये अपनी मोटरसाइकिल ठोक दी या कुछ और कर दिया। और कुछ बिल्कुल शांत रहते हैं कि कोई बात नहीं, नो प्रॉब्लम, ऐसा तो होता है। किसी कई बार ऐसा होता है कि बस में हम देखते हैं या सामान्य जीवन में प्रत्येक व्यक्ति के साथ ऐसा होता है कि किसी को हम थोड़ा सा टच कर जाते हैं भीड़ भाड़ में या बस में, तो कुछ तो लोग बिल्कुल आग बबूला होते हैं कि क्या क्या तुझे दिखाई नहीं देता कि मैं आगे चल रहा हूँ, और कुछ कहते हैं कोई बात नहीं, नो प्रॉब्लम, ये तो मुझे पता है कि आपकी कोई नीयत बुरी नहीं थी, ये तो ऐसे ही झटका लग गया। तो ये क्या हो गया, उसका क्या हो गया, ये उत्तेजना थी, उसका क्या हो गया, या प्रत्युत्तर हो गया। तो इस प्रत्युत्तर में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका किसकी होती है? निर्वचन की होती है, समझ की होती है कि वो क्या समझता है। अगर वो ये समझता है कि जैसे मान लेते हैं कि एक बस के अंदर एक लड़की जा रही है और उसके साथ में चार पांच लड़के और भी हैं, तो हो सकता है किसी का ऐसे ही भीड़ भाड़ में हाथ टच कर जाता है, तो वो लड़की कह सकती है कि आप मुझे बुरी नीयत से क्यों सोच रहे हो, वो उसकी समझ है, उसको लगता है कि प्रत्येक लड़का है उसके साथ छेड़खानी कर सकता है। और हो सकता है आवाज है वो रुक रुक के आ रही है, चलो देखते हैं आवाज कैसी आ रही है, देखना आवाज रुक रुक के आ रही बता रही है। तो हो सकता है वो कहे ठीक है भीड़ में ऐसा होता है और ऐसा हो ही जाता है। तो ये निर्वचन या उसकी समझ पे निर्धारित करता है। तो ये तीन चीज हो गई, उत्तेजना, इसको बोल देते हैं उद्दीपन, क्या बोलते हैं? उद्दीपन, उत्तेजना या उद्दीपन। और उसका प्रत्युत्तर किस प्रकार से दिया जाएगा, दोनों के बीच में क्या है, समझ है, उस व्यक्ति की समझ है कि वो उसका प्रत्युत्तर कैसे देता है, और जितना वो प्रतीकों का प्रयोग करता है उसी के अनुरूप वो करता है। वॉइस प्रॉब्लम आ रही है क्या? देखो ठीक है। तो जब कोई व्यक्ति व्यवहार व्यक्ति के सामने आता है, किसी व्यक्ति कोई उत्तेजना करता है, तो सौ संकेत देता है, सौ उसको संकेत देता है कि कैसा प्रत्युत्तर देना है। यानी जब कोई उत्तेजना उत्पन्न होती है तो सौ सेल्फ उसमें क्या करता है, प्रत्युत्तर किस प्रकार से देना है वो उसको देता है। क्या है, सौ संकेत देता है कि प्रत्युत्तर किस प्रकार से देना है। और सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक कारकों की तुलना में, सामाजिक, सांस्कृतिक या आर्थिक कारकों की तुलना में लिखा तो सही है, ठीक है। क्या है? सामाजिक, सांस्कृतिक एवं आर्थिक कारकों की तुलना में व्यक्ति, कर्ता या एक्टर एक ही बात है। ये मैं बार बार क्यों लिख रहा हूं? व्यक्ति आ सकता है, कर्ता आ सकता है, एक्टर आ सकता है। आजकल जो पर्सन आते हैं वो क्या करते हैं, पहले अंग्रेजी में बनाते हैं, फिर उसका गूगल से ट्रांसलेट करते हैं। तो कर्ता भी कह सकते हैं इसे, एक्टर भी कह सकते हैं, व्यक्ति भी कह सकते हैं। तो ये करता है वो स्वयं बाहरी दुनिया की व्याख्या करता है, अपनी समझ के आधार पर व्याख्या करता है, आर्थिक कारकों के आधार पर व्याख्या नहीं करता है। तो संकेतों का विकास दूसरों की भूमिका को अपना लेने से होता है। मीड ने इसे क्या कहा है? भूमिका ग्रहण। क्या कहा है? भूमिका ग्रहण से ये संकेतों का विकास होता है। और जब दो भिन्न संस्कृतियों के लोग जो भिन्न संकेत रखते हैं, जिनके संकेत एक जैसे नहीं है, अगर मैं कोई आपको ऐसा शब्द बोलूं या मैं कोई ऐसी भाषा बोलना शुरू कर दूं जो आपको समझ में नहीं आती है, तो जैसे मैंने कल एक शब्द का प्रयोग किया था कि मुड्डा, जैसे हमारे राजस्थान में चेयर को जो देसी टाइप होती है उसको क्या बोलते हैं? मुड्डा बोलते हैं। तो ये एक प्रतीक है और अब आप इसका क्या है अर्थ समझेंगे नहीं। तो इस प्रकार अगर मैं मेरी भाषा बोलने लग जाता हूं तो आप वो समझेंगे नहीं, यानी क्या हो गया, संकेत है वो एक दूसरे के भिन्न है। तो इस स्थिति के अंदर निर्वचन नहीं होगा, इस स्थिति में निर्वचन नहीं होगा। इससे ब्लूमर ने क्या कहा है? अप्रतीकात्मक अंत्यक्रिया का है। क्या कहा है? अप्रतीकात्मक अंत्यक्रिया का है। क्रिया तो है लेकिन किस प्रकार की? अप्रतीकात्मक क्रिया हो रही है। मैं समझाने का प्रयास करूंगा, आप समझेंगे नहीं। अब कोशिश तो की जा रही है, यानी क्रिया तो हो रही है लेकिन समझ नहीं रहे हैं। तो इसको क्या कहा है? अप्रतीकात्मक क्रिया कहा है, अप्रतीकात्मक क्रिया। तो ये कभी भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि दो भिन्न संकेत वाले व्यक्ति मिलते हैं तो उनके बीच में जो अंत्यक्रिया होती है उसको क्या कहते हैं? उसको क्या कहेंगे? उसे अप्रतीकात्मक अंत्यक्रिया कहेंगे। तो कुछ चीजें आती है, जैसे प्रश्न जो मैं बताता हूं हाईलाइट करता हूं। यहां पे मैंने एक शब्द हाईलाइट किया था, व्यवहारवादी मनोविज्ञान को बिल्कुल भी महत्व नहीं दिया, ये यहां पे महत्वपूर्ण होता है। ये जो मैंने सूत्र दिया कि उत्तेजना प्रत्युत्तर के बीच में निर्वचन या समझ होती है, तो ये महत्वपूर्ण है। और जब दो भिन्न संकेत वाले व्यक्ति आपस में अंतःक्रिया करते हैं तो उनकी अंतःक्रिया पूर्ण नहीं होती है, क्योंकि उनमें क्या होता है? निर्वचन नहीं होता है। क्या नहीं होता है? निर्वचन नहीं होता है, समझ नहीं होती है, इसलिए इसको अप्रतीकात्मक क्रिया कहते हैं। होम्स की आलोचना की है ब्लूमर ने कि उन्होंने निर्वचन को कोई महत्व नहीं दिया। तो क्या होते हैं, जितने भी वृहद स्तरीय सिद्धांत हैं, प्रकार्यवादी है, संरचनावादी है, उन्होंने व्यक्ति को कोई महत्व नहीं दिया। उन्होंने कहा कि जैसी संरचना करवाती है वैसा वैसा व्यक्ति करता है, यानी व्यक्ति खुद का विवेक काम में नहीं लेता है। और दूसरी तरफ जो सूक्ष्म स्तरीय सिद्धांत वेता है, अंतःक्रियावादी है, वो कहते हैं कि संरचना क्या है, कुछ भी नहीं है। संरचना किससे मिलती है? व्यक्ति से मिलती है, व्यक्ति से बनती है। तो व्यक्ति महत्वपूर्ण होता है, व्यक्तियों से संरचना बनती है, संरचना से व्यक्ति नहीं बनता है। आगे है प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद के तीन मौलिक आधार वाक्य जिनकी चर्चा मैं कर रहा था। तो मनुष्य की क्रियाओं में इनके आधार वाक्य क्या है, इनको मैंने शॉर्ट में लिया है। क्या शॉर्ट में लिया है? मनुष्य की क्रियाओं में अभिप्राय, निर्वचन, अर्थ, समझ, बहुत सारे नाम हो गया। अब कोई तो कोई याद रह जाएगा। अभिप्राय का तो ये होता ना मीनिंग, अंग्रेजी में इसको मीनिंग बोल सकते हैं। तो मनुष्य की क्रियाओं में इस अभिप्राय, निर्वचन, समझ का महत्व क्या है, इस अभिप्राय का अर्थ का सोर्स क्या है, हम किसी प्रतीक का क्या अर्थ लेते हैं, उसका सोर्स क्या है, ये हम कहां से सीखते हैं, क्यों सीखते हैं, कैसे सीखते हैं, यानी ये कहां से विकसित होते हैं, अभिप्राय है उसके सोर्स क्या है, मीनिंग कहां से निकलता है। तो सोर्स हो गए। और निर्वचन और अभिप्राय की भूमिका, समझ और अर्थ, समझ और अर्थ, वैसे तो ये पर्यायवाची ही लगते हैं अपने को, लेकिन अर्थ है वो, समझ है वो किससे होगी, जब उसका कोई ना कोई अर्थ होगा। अर्थों से ही हम समझते हैं, जब तक उसका अर्थ पता नहीं होगा तब तक हम समझेंगे नहीं। तो ये तीन आधार वाक्य हैं, अभिप्राय का महत्व, निर्वचन का महत्व, अभिप्राय के सोर्स और अभिप्राय की भूमिका। तो पहले बात कर लेते हैं कि इसका अभिप्राय का महत्व क्या है। महत्व क्या है कि मनुष्य वस्तुओं का जो अर्थ या अभिप्राय निकालते हैं, मनुष्य वस्तुओं का कोई भी अर्थ या अभिप्राय निकालते हैं और उसी के अनुरूप व्यवहार करते हैं। इसका महत्व क्या है? महत्व बताया जा रहा है कि जो चीज हम समझेंगे, जो हम किसी चीज का अर्थ निकालेंगे, वही उसी के अनुरूप हम व्यवहार करते हैं। जैसे कि आपको कोई बोलता है कि चलो मौज मस्ती करनी है, कल हम मौज मस्ती करेंगे। अब मौज मस्ती का मतलब क्या होता है, अर्थ क्या होता है? इस ये संकेत है एक, ये क्या है, प्रतीक है। अब इसका अभिप्राय कैसे निकालेंगे?
जैसा हम अभिप्राय निकालेंगे वैसे ही हम अपना कार्य करेंगे। मैंने बोल दिया कि कल हम मौज मस्ती करेंगे। वीडियोस में हो सकता है थोड़ा मैं बाद में जब अपलोड करूंगा तो ये दिक्कत नहीं आएगी, हो सकता है एप्लीकेशन में कभी नेटवर्क की वजह से रुक रुक के हो सकता है आता हो। तो मैंने क्या कहा कि मौज मस्ती करेंगे, या आपके दोस्त ने कहा कि मौज मस्ती। अब मौज मस्ती का सब अलग अलग अर्थ निकालते हैं। जो बच्चे हैं उनके लिए मौज मस्ती क्या है कि कल पूरे दिन खेलेंगे, उसका अर्थ यही है, और वो दूसरे दिन उसी के अनुरूप व्यवहार करेंगे। जो कहीं पिकनिक पे जाने के शौकीन हैं तो उनका मतलब होता है कि कहीं घूमने चलेंगे, तो वो लॉन्ग ड्राइव पे निकल चल पड़ेंगे। किसी का अर्थ हो सकता है कि मौज मस्ती का मतलब होता है कि सिनेमा देखेंगे, फिल्म देखेंगे, तो कोई फिल्म देखना चला जाएगा। कोई हो सकता है क्रिकेट खेलने का शौकीन हो, तो उसका मतलब है कि पूरे दिन क्रिकेट खेलना मौज मस्ती है। और हो सकता है कोई मेरे जैसा ये भी बोल दे कि पूरे दिन सोएंगे, आराम करेंगे, रेस्ट करेंगे, मौज करेंगे, आज तो पूरे दिन रेस्ट करेंगे यानी सोएंगे, तो वो फिर क्या करेगा, उसका मौज मस्ती से अभिप्राय क्या है, सोना, तो वो सोने का कार्य करेगा। जिसका खेलने से है वो खेलने का कार्य करेगा। कोई कहेगा कि कल पार्टी करेंगे, यानी कोई शराब पार्टी वगैरह कुछ पार्टी हो सकती है, तो मौज मस्ती का उसके हो जाएगा, तो वो शराब पियेंगे। जो पिकनिक पे जाने वाले वो पिकनिक पे जाएंगे। तो यानी इसका महत्व क्या हो गया निर्वचन का, मनुष्य की क्रियाओं में निर्वचन का महत्व क्या हो गया कि जो हम अर्थ निकालते हैं और उसी के अनुरूप हम व्यवहार करते हैं। इसीलिए पूरी दुनिया के अंदर अच्छी और बुरी चीजें होती है, उन वो अलग-अलग अर्थ निकालते हैं। कोई कहता है कि धर्म का अर्थ क्या है, दुनिया में धर्म का अर्थ क्या है, तो धर्म का अर्थ क्या होता है, कर्तव्य। हिंदू क्या समझेगा, कर्तव्य समझेगा, यानी धर्म करना किसी का भलाई करना। क्या करना, धर्म का अर्थ भला करना। तो जब हम किसी का भला करते हैं तो वो कहता है कि आपने बहुत अच्छा किया, तो हम क्या बोलते हैं कि ये तो मेरा धर्म है, ये तो मेरा कर्तव्य है, क्योंकि हमने इसका धर्म का अर्थ क्या लिया, भला करने से लिया। और धर्म का दूसरा रूप भी होता है जो कि आजकल बिहार और बंगाल के अंदर हो रहा है। धर्म के नाम पे दंगे हो रहे हैं, लोग मारे जा रहे हैं। उनके लिए धर्म का अर्थ क्या होता है, उनके लिए धर्म का अर्थ है कि हम अपनी धर्म को आंच नहीं आने देंगे, हमारी किसी भी चीज को हम छूने नहीं देंगे, चाहे इसके लिए हमें किसी का, किसी को मौत क्यों नहीं देनी पड़े, किसी को मारना क्यों ना पड़े। तो ये धर्म का जो अर्थ निकाला, किसी ने कहा भला, तो वो कुछ भी हो जाए वो भला ही करेगा। और दूसरे ने कहा कि हम धर्म पे आंच नहीं आने देंगे, तो वो फिर भला क्या, किसी की मौत भी किसी को या तो मर जाएगा या मार देगा। इसीलिए कुछ जो आतंकवादी आते हैं धर्म के नाम पे, वो क्या करते हैं, सुसाइड बम बन जाते हैं, खुद को उड़ा लेते हैं, क्योंकि उनके लिए धर्म का अर्थ यही है कि धर्म के लिए मरना, शहीद होना। तो ये अर्थ क्या है, निर्वचन का महत्व क्या है कि जैसा हम अभिप्राय निकालेंगे उसी के अनुरूप हम व्यवहार करेंगे। तो अभिप्राय निकालने के लिए व्यक्ति है वो प्रतीकों का प्रयोग करता है, धर्म एक प्रतीक है और इसी प्रकार से अन्य भी प्रतीक हो सकते हैं। और इसके आधार पे हम भविष्य में व्यवहार निश्चित करते हैं, भविष्य के अंदर व्यवहार है वो निश्चित करते हैं। जैसे कि कोई अगर बच्चा बुरा काम करता है तो उसके माता पिता उसको डांटते हैं कि नहीं ऐसा नहीं करना है, तो वो डांटना क्या है, एक प्रतीक है, और बाद में भविष्य में वो बच्चा वो कार्य नहीं करेगा। तो ये इसका अर्थ हो गया। दूसरा है कि इसके सोर्स क्या है, ये प्रतीकों का अर्थ कहां से निकलता है, प्रतीकों का उद्गम कहां से होता है। तो प्रतीकों का उद्गम कहां से होता है, सामाजिक संबंधों या अंतःक्रियाओं के दौरान होता है। क्या होता है, सामाजिक संबंधों या अंतःक्रिया के दौरान होता है। जब एक बच्चा होता है वो समाज के साथ, वो समाज के साथ जब जैसे जैसे बड़ा होता है वो समाज के साथ क्या करता है, अंतःक्रिया करता है और धीरे धीरे प्रतीकों को सीखता जाता है कि मंदिर का मतलब क्या है और शमशान भूमि का मतलब क्या है, जन्म का मतलब क्या है, मृत्यु का मतलब क्या है। तो जैसे ही होता है, कहीं शादी होती है तो शादी का मतलब क्या होता है, खुशी होना, तो वो नाचने लगता है। और जब कहीं किसी की डेथ होती है तो वो बिल्कुल खामोश हो जाता है, क्योंकि वहां से अंत्यक्रिया के दौरान ये सब हम अर्थ निकालते हैं। जब छोटा बच्चा होता है तो अगर वो किसी के मर्द, किसी के शादी में जाएगा तो उसको कहेगा एंजॉय कर, एंजॉय कर, तो धीरे धीरे क्या है, अर्थ निकाल लेता है कि शादी का मतलब एंजॉय करना। और अगर कोई बुरी बात होती है तो उसका मतलब होता है कि दुखी होना, तो वो अंदर से दुखी नहीं होगा लेकिन समाज को दिखाने के लिए दुखी होते हैं। तो यानी अर्थ है वो क्या है, सामाजिक उपज है। क्या है, सामाजिक उपज है, उसी के अनुसार वो व्यवहार करता है। जैसे कि आजकल जो मॉडर्न सोसाइटी है उनमें क्या होता है, तलाक होता है। क्या होता है, तलाक होता है। तो शादी में प्रोग्राम होता है, खुशी बनाई जाती है, तो जो मॉडर्न कल्चर है उनमें तलाक होने पे भी पार्टी का आयोजन किया जाता है। क्या किया जाता है? पार्टी का आयोजन किया जाता है। तो किसी समाज में हो सकता है तलाक का मतलब बहुत बुरी बात है, और किसी में भी हो सकता है कि तलाक का मतलब पार्टी करना भी हो सकता है। तो यानी कुल मिला के बात है कि प्रतीकों का जो उद्गम है, पार तलाक एक प्रतीक है और इसमें किस प्रकार का व्यवहार करना है ये सब अंतःक्रिया के द्वारा होता है। तो प्रश्न आता है, अगर पूछ लिया जाए किसी परीक्षा में कि ब्लूमर के अनुसार प्रतीकों का उद्गम कहां से होता है, तो कहां से होता है? अंतःक्रिया से होता है, सामाजिक संबंधों से होता है। तो दूसरा कथन हो गया। तीसरा कथन क्या था कि भूमिका क्या है, भूमिका क्या है। हमने प्रतीकों का अर्थ में निकाल लिया, सोर्स भी पता चल गए, तो इसका महत्व क्या है, इसकी भूमिका क्या है। तो अभिप्राय एवं निर्वचन व्यक्ति स्वयं तय करता है कि किस दशा में किस प्रकार का व्यवहार करना है। कोई उत्तेजना लाता है तो उसका प्रत्युत्तर कैसे देना है। और वस्तु या घटना के जितने अधिक प्रतीक होते हैं उन सब का अलग-अलग अभिप्राय है वो निकाला जाता है और उसी के अनुरूप है वो क्रिया की जाती है। तो वार्तालाप के दौरान जो अर्थ है, जो प्रतीक है, अब यहां पे एक नई चीज ऊपर क्या आती है कि जब हम आपसी वार्तालाप करते हैं, अंतःक्रिया करते हैं, तब जो निर्वचन है वो संशोधित होता रहता है, परिवर्तित होता रहता है। अब मैंने क्या कहा, हो सकता है कि तलाक का अर्थ पहले उन समाजों में भी क्या था, क्या था, दुखी होना, क्या था, दुखी होना, ये उसका अर्थ था। लेकिन धीरे-धीरे वार्तालाप के दौरान, अंतःक्रिया के दौरान वो निर्वचन, उसका अर्थ परिवर्तित होता गया, संशोधित होता गया और वो दुखी से क्या बन गई, तलाक एक पार्टी का आयोजन का कारण बन गया। अब इसका मतलब ये क्या है कि जो अर्थ है, तलाक का अर्थ है, वो अंतःक्रिया के दौरान बदलता रहता है, धीरे धीरे चीजें हैं वो बदलती रहती है। तो ये चीजें हैं, जैसे कि पुराने कल्प जमाने में तो हम या आज भी हम ग्रामीण क्षेत्र में कल्पना नहीं कर सकते कि किसी लड़के या लड़की का बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड होगी, घर पे लाने की तो सोच ही नहीं सकते कि पूरे गांव में अगर पता चल गया तो पहले हंगामा मच जाता था। और धीरे धीरे उसका क्या है, अब अर्थ हो गया कि बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड है वो कॉमन शब्द हो गए हैं। तो यानी क्या है, बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड का अर्थ है वो चेंज हो रहा है अंतःक्रिया के दौरान, यानी सामाजिक अंतःक्रिया और उसका अर्थ संशोधित हो रहे हैं, परिवर्तित हो रहे हैं, धीरे धीरे बदल रहे हैं।
क्या कर रहे हैं? धीरे धीरे बदल रहे हैं। यानी जो समाज की वास्तविकता है वो हमेशा एक जैसी नहीं रहती है, समाज में परिवर्तन होता रहता है। तो सभी समाजों की में संरचना होती है, स्ट्रक्चर होती है। अब उसी पे आ रहे हैं जो मैंने यहाँ स्टार्ट किया, समाप्त किया ना, कि अंतःक्रिया के दौरान जो अर्थ है वो चेंज होते रहते हैं। हो सकता है थोड़ा सा डीपली हो गया हो या आपको बार बार चीज़ें हैं वो रिपीट होने को लग रहा हो कि चीज़ें बार बार सर रिपीट कर रहे हैं, लेकिन ज़रूरी है, ये चीज़ें ज़रूरी है, क्योंकि जब तक हम समझेंगे नहीं तब तक आजकल के प्रश्न हैं नहीं कर पाएंगे। तो कंटिन्यू बोलता हूँ तो वो चुटकुले वगैरह मुझे आते नहीं है, इसलिए हो सकता है आपको बोरियत महसूस हो, लेकिन थोड़ा समझने का है। पूरे आप अपनी बुद्धि को चारों तरफ से हटा के केवल इस स्क्रीन पे और जो मैं बोल रहा हूँ उन पे अगर केंद्रित करेंगे तो अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। तो क्या है, सभी समाजों में संरचना होती है, तो संरचना तो समाज का एक अंग है, संरचना है वो समाज का एक अंग है। क्या होता है सामाजिक संरचना के अंदर? एक गठबंधन है, उसमें क्या होता है, भूमिकाएं होती है, समूह होता है, नौकरशाही होते हैं, संस्थाएं होती है, एजेंसियां होती है, समितियां होती है, यही तो होती है सामाजिक संरचना में होता है। और सामाजिक भूमिका और अंतःक्रिया भूमिकाओं में अंतर करते हैं ब्लूमर। सामाजिक भूमिकाओं और अंतःक्रिया भूमिकाओं में अंतर करते हैं। सामाजिक भूमिकाएं अलग होती है। एक भूमिका है बेटे की या बेटी की भूमिका है, तो वो भूमिका क्या है? वो सामाजिक भूमिका है, वो अपने माता पिता की देखभाल करेगा, ये क्या है? सामाजिक भूमिका है। और जो अंतःक्रिया भूमिका होती है वो व्यक्ति के स्व पर निर्भर करती है। वो किस पे निर्भर करती है? व्यक्ति के स्व पर निर्भर करती है कि वो किस प्रकार से इन सामाजिक भूमिकाओं को निर्वाह करता है। सामाजिक भूमिकाएं होती है, समाज द्वारा तय होती है, लेकिन वास्तव में वो किस प्रकार से निभाई जाती है उसको कहते हैं अंतःक्रियात्मक भूमिकाएं। इसको क्या कहेंगे? अंतःक्रियात्मक भूमिकाएं। तो जो भूमिका दूरी है, गोफमैन ने इसको क्या कहा था? भूमिका दूरी, यानी वास्तविक भूमिका और जो निभाई जा रही भूमिका उनके बीच में जो दूरी है वो क्या है? भूमिका दूरी है। किसने कहा था ये? गोफमैन ने कहा था। वही बात ये यहां पर ब्लूमर कर रहे हैं। तो ये क्या कहते हैं कि सामाजिक संरचना में व्यक्ति अपनी भूमिका का निर्वाह है वो अपने स्व के आधार पे, सेल्फ के आधार पे करता है, निर्वचन के आधार पर करता है। अर्थात प्रकार्यवादी क्या कहते हैं? व्यक्ति अपनी भूमिका का निर्वाह किसके करेगा? संरचना के आधार पर करेगा, स्ट्रक्चर के आधार पर करेगा।
लेकिन ये क्या कहते हैं प्रतीकात्मक अंतःक्रियावादी की संरचना का कोई रोल नहीं है, संरचना को तो आप भूल जाइए। व्यक्ति अपने स्व के आधार पे, अपने सेल्फ के आधार पे, अपनी समझ के आधार पे व्यवहार करेगा, ना कि संरचना के अंदर। अब वो क्या कहते हैं कि संरचना में प्रत्येक पार्ट क्या प्रत्येक अंग का अलग अलग कार्य होता है और वो कार्य करना ही पड़ता है। जो कहते हैं ना, मैं इमाइल दुर्खी में सामाजिक तथ्य की बात करते हैं कि सामाजिक तथ्य बाध्यतामूलक और बाध्यकारी होते हैं। क्या होते हैं? बाध्यकारी होते हैं, उनको निभाना ही पड़ेगा। लेकिन ये अंतःक्रियावादी कहते हैं कि कोई बाध्यता नहीं है, व्यक्ति अपने हिसाब से, अपनी समझ के हिसाब से उनको करता है। अब यहां वो क्या कहते हैं कि समाज की संरचना है वो बदलती रहती है, हर दिन बदलती है, धीरे धीरे बदलती है। मैंने कहा था ना कि समाज की वास्तविकता बदलती रहती है। क्यों बदलती रहती है? क्योंकि अंतःक्रिया के दौरान इनका अर्थ बदलता रहता है। तलाक का अर्थ बदल गया, तलाक जो एक दुख का साधन था वो अब खुशी बन गई कि ठीक है किसी से पिंड छुड़ा। जो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के जो शब्द थे, प्रतीक थे, वो अब चेंज हो गए। यानी समाज है वो प्रतिदिन बदल रहा है, वो बिल्कुल भी स्थिर नहीं है। अब संरचना उस बदलते हुए समाज का अध्ययन नहीं कर सकती, संरचना बदलते हुए समाज का अध्ययन नहीं कर सकती। संरचना तो स्थिर होती है, वो कैसे बदलती हुई समाज का, बदलती हुई दुनिया का अध्ययन करेगी। तो यह क्या कहते हैं कि समाज का अध्ययन एक संरचना के रूप में नहीं होना चाहिए, एक प्रक्रिया के रूप में होना चाहिए। प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद या ब्लूमर क्या कहते हैं कि समाज का अध्ययन संरचना के रूप में नहीं होता है, क्योंकि संरचना क्या है, स्थिर होती है और समाज प्रतिदिन बदल रहा है, और प्रक्रिया क्या है, बदलने का नाम है। तो प्रक्रिया के रूप में अध्ययन होना चाहिए, संरचना के आधार पे नहीं होना चाहिए। यानी प्रतीकात्मक अंतःक्रियावादी संरचना के विरोधी हैं। तो दो तीन चीजें हो गई। अब आती है विधि, मेथड। अब क्या है इसकी मेथड क्या है? मेथड है वो महत्वपूर्ण है। तो ये जो प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद है, इनका उद्देश्य क्या है? मानव व्यवहारों को समझना। जितने भी सिद्धांत है वो समाज को समझना चाहते हैं, और जो सूक्ष्मवादी सिद्धांत है वो मानव व्यवहार को समझना चाहते हैं। तो ये किस किस विधि की बात करते हैं? ये पहली विधि की बात करते हैं, आगमन विधि। किसकी बात करते हैं? आगमन विधि है वो जो सूक्ष्म स्तरीय सिद्धांत है वो किस विधि का प्रयोग करते हैं, किस मेथड का प्रयोग करते हैं? आगमनात्मक। और जो वृहत स्तरीय सिद्धांत है वो किसका करते हैं? वो निगमनात्मक।
वो किसका करते हैं? निगमनात्मक। ये देखना दोनों में विरोधाभास है। तो ये आत्मक अंत्यक्रियावाद है, वो किस विधि का प्रयोग करते हैं? ये आगमन उपागम का प्रयोग करते हैं। तो पहली विधि होगी आगमन विधि। तो ब्लूमर के अनुसार आनुभविक विश्व प्रक्रियाओं में प्रतीक है वो क्या है? बराबर परिवर्तितशील है, यानी प्रतीक है वो बदलते रहते हैं। जैसे भी अभी मैंने दो तीन एग्जाम्पल दिए, बहुत सारे एग्जाम्पल ऐसे हो सकते हैं। पहले शिक्षा का मतलब क्या था कि बच्चा समझदार होना चाहिए। आज शिक्षा का मतलब क्या है कि आज है वो समझदार ना हो, उसके पास नौकरी होनी चाहिए, वही शिक्षित माना जाता है। पहले क्या होता था कि उत्तम उत्तम खेती, मध्यम व्यापार और निम्न चाकरी। क्या था प्रतीक? क्या हो गया? उत्तम खेती यानी सबसे अच्छी क्या थी? खेती थी। मध्यम व्यापार और निम्न चाकरी। और अब क्या है, इसका उल्टा हो गया है, उत्तम चाकरी, मध्यम व्यापार और निम्न खेती। अब खेती करके कोई राजी नहीं है, और जो नौकरी, चाकरी मतलब नौकरी, नौकरी है वो सर्वोच्च पे आ गई है, यानी प्रतीक है वो बदल गए हैं। उच्च और निम्न स्थिति के प्रतीक है वो बदल गए हैं। पुराने समय में आज से पचास साल पहले मेरे गांव में लोग मिल जाएंगे आपको, अपने परिवार में मिल जाएंगे जिन्होंने नौकरी छोड़ दी, उनको गवर्नमेंट जॉब मिल रही थी, घर आके लोग उनको क्या है अपॉइंटिंग लेटर दे रहे थे, अपॉइंटमेंट लेटर दे रहे थे कि आप आइए, आप हमारी नौकरी कीजिए, सरकारी नौकरी, लेकिन वो छोड़ देते थे क्योंकि प्रतीक क्या था? उत्तम खेती और निम्न चाकरी। वो चाकरी करके राजी नहीं थे। अब चीज बदल गई है। तो ब्लूमर कहते हैं कि प्रतीक है वो बराबर परिवर्तितशील है, इस कारण सिद्धांत निर्माण में उपयुक्त अवधारणाएं है वो कमजोर पड़ती है। अब क्या है, उपयुक्त अवधारणाएं होती है वो कमजोर पड़ती है क्योंकि इनका अर्थ है, अवधारणाएं वो बदल जाती है। पहले कुछ और होता है, अब कुछ और हो जाता है, तो अब ये चीजें बदलती रहती है। तो निगमन विधि के द्वारा, निगमन विधि के द्वारा यानी वृहत स्तरीय सिद्धांतों के जरिए, निगमन यानी वृहत स्तरीय सिद्धांतों के जरिए सूक्ष्म चीजों का अध्ययन है वो नहीं किया जा सकता। तो ये आगमन विधि को अपनाते हैं, निगमन विधि को छोड़ते हैं। केवल व्यक्ति का स्व ही, नेटवर्क प्रॉब्लम है तो ये है, मैं बाद में अपलोड कर दूंगा इस क्लास को, तो आप वहां देख सकते हैं। तो जो जो बदल रही है चीजें उनको समझना काम है। केवल स्व सेल्फ है हमारा, जो समझ है वो उनको लगातार समझ रही है। अब हमारे बुजुर्ग हैं, वो पहले पहले क्या था कि अगर महिला घूंघट नहीं निकालती तो उसको बहुत ज्यादा डांट फटकार लगाते थे, लेकिन अगर आजकल वो है नौकरी पेशा करने लगे हैं तो वो कहेंगे कि कोई बात नहीं बेटा, घूंघट ऊपर ही रखो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो पहले अपनी महिलाओं को घर से बाहर नहीं जाने देते थे, आज वही नौकरी करने के लिए उनको प्रोत्साहित करते हैं। तो ये सब उनका जो सौ था, सेल्फ था, वो बदलते हुए विश्व को समझ रहा है, तो वो ही सबसे संपर्क में आता है। तो स्व आनुभविक विश्व का निर्वहन करता है। तो विश्व को समझना कार्य की कौन करता है? स्व करता है, व्यक्ति का सेल्फ करता है। तो इस विधि को उन्होंने कहा है अन्वेषणात्मक विधि। क्या कहा? अन्वेषणात्मक विधि, यानी लगातार खोज करना। तो आगमन विधि हो गई, फिर अन्वेषणात्मक विधि हो गई। अगर अन्वेषणात्मक विधि से ही मानव व्यवहार को नहीं समझ सकते तो फिर आता है अवलोकन विधि, निरीक्षण विधि। और फिर भी अगर समझ में नहीं आता है तो सबसे उपयुक्त विधि होती है वो क्या है? गुणात्मक विधि होती है। क्या होती है? गुणात्मक विधि होती है। क्या होती है? गुणात्मक विधि होती है, ये सबसे है। तो ये विधियां, इतनी इन्होंने विधियां बताई और गुणात्मक विधि को सर्वोत्तम मानना है, और ये सारी की सारी विधियां ही है। अब इनकी जो प्रमुख पुस्तकें हैं उन पे चर्चा कर लेते हैं। तो symbolic interactionism perspective and method उन्नीस सौ उनहत्तर, वैसे उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर, देखो उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर पहली बार प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद को एक सिद्धांत का दर्जा मिला था, ब्लूमर ने दिया था। उससे पहले उन्नीस सौ चौंतीस के अंदर मीड ने अपनी पुस्तक, मीड की पुस्तक थी जो बाद में संपादित की गई थी, वैसे मीड की मृत्यु है वो उन्नीस सौ इकतीस को हो गई थी, उन्नीस सौ चौंतीस में इनकी पुस्तक आई थी सबसे महत्वपूर्ण माइंड सेल्फ एंड सोसाइटी। उसमें वो कहते हैं कि कुछ लोग वहां पे प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद का प्रयोग किया गया है, लेकिन ज्यादातर जो थिंकर्स हैं, विद्वान हैं, उनका यही मानना है कि उन्नीस सौ सैंतीस में ब्लूमर ने पहली बार इस शब्द का प्रयोग अपने एक लेख के दौरान किया था। आगे है जॉर्ज Herbert मीड और human conduct. George Herbert Mead और human conduct, industrialisation as an agent of social change, एक क्रिटिकल एनालिसिस और movie and conduct society, sorry यही इतना ही है, ये नहीं है, movies and conduct society conduct, ये इनकी प्रमुख पुस्तकें हैं। एक जैसे प्रश्न आया है, मैं एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे कहता हूं कि प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद के मूलभूत सिद्धांत समाविष्ट है। ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से दो में प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद की बात होती है, दो में नहीं होती है।
क्या होती है? सोचने की क्षमता है वो प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद में होती है। संस्थाओं की बात ये नहीं करते हैं, संस्थाओं की बात ये नहीं करते हैं, ये मानस एवं सामाजिक चेतना की बात नहीं करते हैं, ये व्यक्तिगत चेतना की बात करते हैं, ये अर्थ एवं प्रतीक की बात करते हैं। तो एक और चार ऑप्शन इसमें सही है, बीच वाले दो सही नहीं है, यानी ये प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद के मूलभूत सिद्धांत नहीं है। तो ये इस प्रकार से प्रश्न है वो पूछे जाते हैं। तो आज की क्लास हमारी यहीं समाप्त होती है। मैं कायर सोच रहा था कि सी एच को लेकर आज ही करवा दूं, लेकिन टाइम लगभग 40-45 मिनट हो गया, तो इससे ज़्यादा फिर चीज़ें हैं वो ऊपर होने लगती है। और मेरा भी यही मानना है कि लगभग 40-45 मिनट आप पढ़ाई करो और 15-20 मिनट रेस्ट होना चाहिए। इससे ज़्यादा जो क्लास होती है उसमें हम दोहराने के लिए आप दोबारा इसको देख लीजिएगा, क्योंकि आप 45 मिनट को फिर कैसे दोहराएंगे। चलो फिर भी मैं प्रयास करता हूँ, एक बार क्वेश्चन ले लेता हूँ, उसके बाद में इसको मैं रिपीट कर दूंगा। देखना एक बार स्टार्टिंग से।